आप सभी लोगों का स्वागत है TGT/PGT history के मॉक टेस्ट में। तो इसमें आप सब लोग अपने आंसर चेक कर लीजिए और अपना स्कोर है उसे कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना, क्योंकि अगले वीडियो में आपको बताया जाएगा कि इस मॉक टेस्ट में टॉप किसने किया। पाँच जो टॉपर हैं उनके नाम लिए जाएँगे। तो सभी लोग अपने आंसर चेक कर लें, बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं। तो पहला सवाल है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर हड्डी के आभूषण प्राप्त हुए हैं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, महादाह से। अगला सवाल है, खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी। तो खाद्यान्नों की कृषि है वो सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी नवपाषाण काल में, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला सवाल देखते हैं, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिला था? तो ये शिवालिक पहाड़ियों में मिला है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला सवाल है, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो भारतीय उपमहाद्वीप की बात हो रही है तो राइट इन ऑप्शन में से राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी मेहरगढ़। वैसे अगर पूछे कि सबसे प्राचीन जो कृषि की साक्ष्य है उसमें मेहरगढ़ के साथ लहुरा देव दिया हो तो वो ज़्यादा सही हो जाएगा लहुरा देव, क्योंकि मेहरगढ़ में आपके पाँच हज़ार बीसी के साक्ष्य मिले हैं, पाँच हज़ार बीसी के, लेकिन जो लहुरा देव है वहाँ पे आठ हज़ार बीसी पुराने कृषि के साक्ष्य मिले हैं। तो लहुरा देव सबसे पुराना है, लेकिन लहुरा देव इस ऑप्शन में है नहीं, तो मेहरगढ़ इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नवादा टोली किस राज्य में अवस्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो ये आपकी अवस्थित है मध्य प्रदेश में, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला सवाल देखते हैं, सिंधु सभ्यता संबंधित है, तो सिंधु सभ्यता को बोलते हैं आद्य ऐतिहासिक युग, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। सवाल नंबर सेवन है, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं, तो ये हड़प्पा संस्कृति से ही मिलना प्रारंभ हो जाते हैं, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पर सामान्यतः किस रंग का प्रयोग हुआ है, यानी किस रंग के मिट्टी के बर्तन मिले हैं हड़प्पा संस्कृति के, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, लाल रंग के हैं सामान्यतः। ये क्रम पूछता है हड़प्पा संस्कृति में किस रंग के बर्तन थे, फिर पूछता है जो वैदिक है जो उसमें किस कलर के थे, मौर्य काल में कौन से कलर के थे, फिर उसके बाद वाले में कौन से हैं, तो एक तरफ कलर देगा और एक तरफ जो युग या पीरियड चल रहा है उसका नाम देगा, तो वो आपको ऐसे मिलाना होगा। ऐसे भी सवाल यहाँ से बन जाते हैं। अगला सवाल एक जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, कालीबंगा से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं, घरों के अंदर कुएँ के साक्ष्य भी कालीबंगा से मिले हैं, तो और लकड़ी की नालियों के साक्ष्य भी आपके कालीबंगा से ही मिले हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल है, निम्नलिखित चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? तो ये आपका जो अंतिम वेद है अथर्ववेद, उसमें जादू टॉनिक का उल्लेख किया गया है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। सवाल नंबर दस का आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो ऑथेंटिक बुक है उनसे सारे एमसीक्यू आपके लिए प्रिपेयर किए जा रहे हैं, बिल्कुल एग्जाम जैसे, या आपके सारे जो मॉक टेस्ट हैं आप ये फॉलो करते रहिए, आपके नाइन्टी परसेंट सवाल यहीं से मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है, गौपथ ब्राह्मण संबंधित है, तो गौपथ आपका अथर्ववेद से संबंधित है। याद कैसे करना है, गौपथ इसमें भी था आ रहा है, अथर्ववेद में भी था है, तो इस तरह आप मैच करके याद कर सकते हैं। गौपथ ब्राह्मण संबंधित है अथर्ववेद से। अगला सवाल देखते हैं, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो सोम को समर्पित जो मंडल है वो है नौवा मंडल, नौवा, ये आपको याद रखना है नौवा मंडल। और जो गायत्री मंत्र या सूर्य को या सविता को समर्पित है वो तीसरा मंडल है, तीसरे मंडल में उसके बारे में उल्लेख किया गया। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था, ये इंपॉर्टेंट है, तो गौतम बुद्ध का जन्म आपको बताना है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए ऑप्शन ए। अगला सवाल देखते हैं, महा, महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? तो आपका इसका राइट आंसर है कुशीनगर, ऑप्शन सी। कुशीनगर में बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था, यानी शरीर त्याग दिया था, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला सवाल देखते हैं, बुद्ध कौशाम्बी किसके राज्यकाल में गए थे? यानी कौशाम्बी जब बुद्ध गए थे तो उस समय वहाँ का राजा कौन था? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसका राइट आंसर है आपका कौशाम्बी जब बौद्ध गए थे तो उस समय उदयन था, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है उदयन। बहुत इंपॉर्टेंट है ये सवाल। अगला सवाल देखते हैं, सर एडविन अर्नोल्ड की पुस्तक द लाइट ऑफ एशिया आधारित है। ये द लाइट ऑफ एशिया आधारित है ललित विस्तार पर। बेसिकली इसमें जो बौद्ध धर्म से संबंधित हैं वो सारी चीज़ें चीज़ें दी हुई हैं। अंग्रेजी में बहुत इंपॉर्टेंट है ये, और ये ललित विस्तार सब लोग जानते होंगे, ये भी तो बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला सवाल है, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है कुंडग्राम, ये तो ईजी सवाल था। अगला सवाल है, यापनीय किस द, किसका एक संप्रदाय, यानी इनमें से कौन से धर्म का संप्रदाय है यापनीय? तो जैन धर्म से संबंधित है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला सवाल देखते हैं, बेसनगर अभिलेख का हेलियोडोरस कहाँ का निवासी था? तो ये तक्षशिला का निवासी था हेलियोडोरस, जो विदिशा में आया था, यहीं से जो इसका अभिलेख है बेसनगर, यहीं से भागवत धर्म की स्थापना मानी जाती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राजा ने पाटलिपुत्र बसाया था? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है उदयन। अगला सवाल है, सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है, तो दो ग्रंथों में इसकी सूची मुख्यतः उपलब्ध है। यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र, तो यहाँ पे आपको थोड़ा ठीक करना है, सॉरी टाइपिंग मिस्टेक होगी, अगली बार से नहीं होगी। अंगुत्तर निकाय, गोदावरी नदी के तट पर स्थित महाजनपद, एकमात्र जनपद है जो दक्षिण भारत में स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये आपका है ट्वेंटी वन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कोई नहीं, क्योंकि जो अस्मक या आसक है वो गोदावरी की नदी के तट पर स्थित है और एकमात्र जो महाजनपद है जो दक्षिण भारत में स्थित है। अब इसकी राजधानी आपको बतानी है। अगला सवाल, यूनानी लेखकों ने अग्रिम, अग्रमीज या अग्रमीज, यहाँ पे भी टाइपिंग मिस्टेक है, सॉरी अगली बार से नहीं होगी, बोल दिया जाएगा टीम से कि वो टाइपिंग मिस्टेक ना करे। अग्रमीज, तो अग्रमीज किसको बोला जाता है? तो महापद्मनंद को बोला जाता है, यूनानी शासकों ने बोला है महापद्मनंद को अग्रमीज, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला सवाल देखते हैं, गुर्जर लघु शिलालेख में अशोक का नाम, अशोक के नाम का उल्लेख किया गया है, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका जो गुर्जरा है ये मध्य प्रदेश के दतिया जिले में स्थित है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, दतिया जिले में गुर्जरा आपका एमपी में है। अगला सवाल है, केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है, एकमात्र स्तंभ है, स्तंभ लेख है जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है, तो बब्रू स्तंभ लेख है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है।
अगला सवाल है, कलिंग युद्ध अशोक के शासनकाल के कौन से वर्ष हुआ था? यानी अशोक के शासनकाल के कौन से वर्ष में जो कलिंग युद्ध है वो हुआ था? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, आठवें वर्ष हुआ था। कलिंग के तेरहवें शिलालेख में इसका उल्लेख है युद्ध का। तो ये आपके आज के मॉक जो हिस्ट्री का मॉक टेस्ट था उसके आंसर हैं। सब लोग अपने आंसर मिला लें और सभी लोग ग्रुप में अपने आंसर कितने सब नंबर आपके आए हैं वो ज़रूर बताएँ, ताकि पता चले कौन टॉप पर है, किसकी क्या कमी चल रही है, किस टाइप के मतलब कहाँ पे हमको मेहनत करने की ज़रूरत है, तो ज़रूर बताएँ। और अगर आपको हमारी टीम की मेहनत अच्छी लग रही हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.